तो इन दिनों लॉन्च हो रही ज़्यादातर कारें और एसयूवी बिना डीजल इंजन के लॉन्च हो रही है। कंपनियों का ज़्यादातर फोकस पेट्रोल इंजन पर है। वहीं डीजल के मुकाबले पेट्रोल कारें कम माइलेज देती है और पेट्रोल की कीमतें इन दिनों आसमान छू रही है। कॉम्पैक्ट या मिड साइज़ सेगमेंट में सबसे ज़्यादा डिमांड डीजल कारों की ही है। तो हाल ही में लॉन्च हुई tata safari केवल डीजल इंजन में ही आती है। कंपनियाँ अब Diesel SUV के साथ ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का भी विकल्प दे रही है। आइए जानते हैं पाँच diesel automatic mid size SUV के बारे में। तो हमारी इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पे है kia की सेल्टोस। तो मिड साइज एसयूवी सेगमेंट में hyundai creata के साथ kia seltos दूसरे नंबर की सबसे ज़्यादा बिकने वाली कार है। फरवरी महीने में ही सेल्टोस की 8305 यूनिट की बिक्री हुई थी। हालाँकि पिछले साल फरवरी 2020 के मुकाबले इस बार इकतालीस फ़ीसदी की गिरावट दर्ज हुई है। उस दौरान चौदह हज़ार चौबीस यूनिट्स की बिक्री हुई थी। creata की तरह सेल्टोस में भी 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर डीजल इंजन मिलता है, जो कि 115 पीएस की पावर और 250 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। सेल्टोस में डीजल इंजन के साथ सिक्स स्पीड टॉर्क कन्वर्टर मिलता है। इसके डीजल ऑटोमेटिक वेरिएंट की एक शोरूम कीमत तेरह लाख उनासी हज़ार और सत्रह लाख पैंतालीस हज़ार रुपये तक है। दूसरे नंबर पे आती है hyundai की creata. तो मिड साइज एसयूवी सेगमेंट में सबसे ज़्यादा बिकने वाली गाड़ी creata ही है। creata के कुछ वेरिएंट्स पर बुकिंग पीरियड छः से आठ महीने का है। कंपनी का दावा है कि ग्राहक सबसे ज़्यादा creata के डीजल वेरिएंट ही खरीदते हैं। creata में 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर डीजल इंजन और सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ही मिलता है। यह इंजन 115 पीएस की पावर और 250 एनएम का टॉर्क पैदा करता है। इसमें दो डीजल ऑटोमेटिक वेरिएंट भी आते हैं, जिनकी एक शोरूम कीमत सोलह लाख अट्ठाईस हज़ार और सत्रह लाख उनपचास हज़ार रुपये तक जाती है। तो तीसरे नंबर पे आती है tata की हैरियर। तो tata की हैरियर की बात करें तो इससे इसमें फिएट से सोर्स किया हुआ two litre four cylinder diesel engine मिलता है। यह इंजन 170 पीएस की पावर और 350 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। हैरियर को जब कंपनी ने 2019 में लॉन्च किया था तो केवल सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ उतारा था। पिछले साल ही कंपनी ने इसमें hyundai का सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का विकल्प उपलब्ध कराया है। हैरियर के ऑटोमेटिक डीजल वेरिएंट की एक शोरूम कीमत सोलह लाख पचास हज़ार रुपये से बीस लाख पैंतालीस हज़ार रुपये तक जाती है। तो हमारी लिस्ट में चौथे नंबर पे आती है जीप की कंपस। तो अमेरिका की लग्जरी एसयूवी बनाने वाली automobile कंपनी जीप इंडिया ने कुछ हफ्ते पहले ही jeep compass एसयूवी का फेसलिफ्ट वर्जन लॉन्च किया था। इसके एक्सटीरियर लुक और इंटीरियर फीचर्स में कई बदलाव देखने को मिले हैं। इसमें टू लीटर का डीजल इंजन मिलता है जो एक सौ तिहत्तर पी एस की पावर और तीन सौ पचास एन एम का टॉर्क जनरेट करता है। jeep compass में सिक्स स्पीड मैनुअल और नाइन स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का विकल्प मिलता है। कंपस जीप ऑटोमेटिक की एक शोरूम कीमत छब्बीस लाख उनतीस हज़ार रुपये शुरू से शुरू होकर अट्ठाईस लाख उनतीस हज़ार रुपये तक जाती है।
तो last but not the least, हमारी लिस्ट में सबसे आखिर में है tata की नई लॉन्च हुई tata safari. तो tata मोटर्स ने हाल ही में next generation tata safari launch की है। यह हैरियर का एक्सटेंडेड वर्जन है। सफारी में टू लीटर का डीजल इंजन मिलता है, जो 170 पीएस की पावर और 350 एनएम का टॉर्क जनरेट कर देता है। सफारी में सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का भी विकल्प है। सफारी के ऑटो ऑटो वेरिएंट्स की एक शोरूम कीमत सत्रह लाख पच्चीस हज़ार रुपये से शुरू होती है, जो कि इक्कीस लाख पैंतालीस हज़ार रुपये तक जाती है। तो दोस्तों, आपको इन पांचों कारों में से सबसे बेस्ट कार कौन सी लगी, ये हमें ज़रूर बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। और आपका क्या विचार है हमारे इस वीडियो पे, ये भी हमें ज़रूर बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। और आपका हमारे चैनल या वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव है तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आगे आप कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं ये भी हमें ज़रूर बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। तो आज के वीडियो के लिए दोस्तों हम आज रखेंगे इतना ही। हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।